Hello and welcome to the current point. आज है 25 december 2019 से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा और इससे रिलेटेड कुछ फैक्ट भी मैं इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को आप लास्ट तक देखेंगे। अगर वीडियो सही लगे तो शेयर, सब्सक्राइब और लाइक भी कर देंगे। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप ग्रुप से ज्वाइन कर सकते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। किस राज्य कैबिनेट ने हाल ही में वायु प्रदूषण से निपटने हेतु एक बड़ा कदम उठाते हुए इलेक्ट्रिक वाहन नीति 2019 को मंजूरी दे दी है? तो इस बार दिल्ली कैबिनेट मंत्री ने वायु प्रदूषण से निपटने हेतु एक बड़ा कदम उठाते हुए इलेक्ट्रिक वाहन नीति 2019 को मंजूरी दे दिया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ए सही हो जाएगा, दिल्ली। अब इस नीति का उद्देश्य दिल्ली को भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों की राजधानी बनाना है। सरकार ई वाहनों को बढ़ावा देने के लिए सब्सिडी भी दे रही है और देगी भी। आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस संस्था द्वारा प्रकाशित शोध पत्र में कहा गया है कि प्रत्येक साल में से एक भारतीय मानसिक अस्वास्थ्य से ग्रस्त है? इस क्वेश्चन में बताया जा रहा है कि एक प्रकाशित शोध पत्र के द्वारा यह कहा गया है कि प्रत्येक 7 व्यक्तियों में या बच्चों में एक व्यक्ति दिमागी रूप से ग्रस्त है, सफरिंग है। तो इस क्वेश्चन का आंसर लासेट पेपर होगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर बी सही हो जाएगा, लासेट पेपर। अब हाल ही में लासेट पिसाइट्री नामक पेपर में प्रकाशित रिपोर्ट के अनुसार भारत में प्रत्येक 7 में से एक व्यक्ति मानसिक रूप से ग्रस्त है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस देश के पूर्व प्रधानमंत्री चार्ल मिशेल ने यूरोपियन काउंसिल तथा यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष का कार्यभार संभाल लिया है? तो इस बार बेल्जियम के पूर्व प्रधानमंत्री चार्ल्स मिशेल ने यूरोपीय काउंसिल तथा यूरोपीय आयोग का अध्यक्ष का कार्यभार संभाल लिया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बेल्जियम सही हो जाएगा।
बेल्जियम। अब इस निकाय यूरोपीय आयोग के अध्यक्ष के साथ सभी सदस्य देशों के राष्ट्र प्रमुख या सरकार के समीप होते हैं। इसकी बैठक की अध्यक्षता उस सदस्य देश का प्रतिनिधित्व करता है जिसके पास उस समय यूरोपीय संघ की परिषद की अध्यक्षता होती है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अब वर्ल्ड के मैप में आप देखेंगे बेल्जियम, तो यूरोप के जस्ट नॉर्थ साइड में बेल्जियम छोटा सा इंग्लैंड और के बीच मिल जाएगा। अब बेल्जियम की राजधानी ब्रसेल्स या ब्रुसेल्स कह सकते हैं। इसकी मुद्रा है यूरो। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विश्व आर्थिक फोरम की 50वीं वार्षिक बैठक का आयोजन स्विट्जरलैंड के किस शहर में जनवरी 2020 में किया जाएगा? तो स्विट्जरलैंड के दावोस शहर में इसका आयोजन किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर बी सही हो जाएगा। अब दावोस के इस बैठक में 100 से अधिक भारतीय सीईओ, राजनेता तथा बॉलीवुड सितारे हिस्सा ले सकते हैं। इसमें विश्व के लगभग 3000, I think 3000 leaders participate करेंगे, हिस्सा लेंगे। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस निम्नलिखित में से किस दिन मनाया जाता है? नेशनल कंज्यूमर डे किस दिन मनाया जाता है? तो भारत में राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर को प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ए सही हो जाएगा, नेशनल कंज्यूमर डे। अब यह दिवस उपभोक्ता आंदोलन को अवसर प्रदान करता है और उसकी महत्व को जागरूक करता है। भारत में यह दिवस पहली बार 2000 में मनाया गया था। उपभोक्ताओं को शोषण से बचाने के लिए 24 दिसंबर 1986 को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 लागू किया गया था। आगे बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में संपन्न हुए अफगानिस्तान के राष्ट्रपति चुनाव में किसे जीत मिली है? तो इस बार अफगानिस्तान के राष्ट्रपति चुनाव में अशरफ गनी को जीत मिली है। अशरफ गनी ने राष्ट्रपति के पद को जीत लिया है, I think चुनाव में जीत लिया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर सी सही हो जाएगा। अफगानिस्तान में राष्ट्रपति पद के लिए हाल ही में हुए मतदान का परिणाम जारी हो गया है। अशरफ गनी ने प्रतिनिधित्व उम्मीदवार अब्दुल्ला को हराकर दोबारा राष्ट्रपति के पद हासिल किए हैं। अब अफगानिस्तान, तो अफगानिस्तान की राजधानी काबुल, इसकी मुद्रा अफगानी है। अब अशरफ गनी, जस्ट आपको ये है अशरफ गनी। अब अफगानिस्तान आपको वर्ल्ड के मैप में जस्ट इंडिया के पाकिस्तान के बगल यहाँ पे मिल जाएगा, इंडिया का नेबरिंग कंट्री है। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किसे हाल ही में विदेश सचिव नियुक्त किया गया है? तो विदेश सचिव के रूप में हर्षवर्धन श्रृंगला को नियुक्त किया गया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर ए सही हो जाएगा। अब केंद्र सरकार द्वारा हर्षवर्धन श्रृंगला को भारत का अगला विदेश सचिव नियुक्त किया गया है। वे 29 जनवरी 2020 से पदभार ग्रहण करेंगे। अब ये क्वेश्चन आता है कि वो किसके स्थान पे आए हैं, किसकी जगह लिए, तो हर्षवर्धन विजय गोखले का स्थान लेंगे। अब ये है हर्षवर्धन श्रृंगला। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से किस महिला भारोत्तोलक ने कतर इंटरनेशनल कप में कांस्य पदक जीतने के साथ दो नए राष्ट्रीय रिकॉर्ड भी बनाए हैं? तो भारत की राखी हल्दर ने महिला भारोत्तोलन ने कतर इंटरनेशनल कप में कांस्य पदक जीतकर राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर डी सही हो जाएगा। भारतीय महिला वेट लिफ्टर राखी हल्दर ने 64 kg हाल ही में कतर इंटरनेशनल कप में कांस्य पदक जीतने के साथ ही दो नए राष्ट्रीय रिकॉर्ड भी बनाए। अब ये है हल्दर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
अपोलो हॉस्पिटल समूह की किस संयुक्त संबंध निदेशक ने देश के प्रमुख उद्योग मंडल फिक्की के अध्यक्ष का कार्यभार संभाल लिया है? तो इस बार संगीता रेड्डी ने इसका कार्यभार संभाल लिया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर डी सही हो जाएगा। अब संगीता रेड्डी 2019 टू 2020 के लिए अध्यक्ष चुनी गई है। संगीता रेड्डी SIL के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक संदीप सोपानी की जगह फिक्की की अध्यक्ष बनी है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हाल ही में 8 पश्चिमी अफ्रीकी देशों ने कॉमन करेंसी को क्या नाम दिया है? तो हाल ही में 8 पश्चिमी अफ्रीकी देशों ने कॉमन करेंसी को नाम ECO दिया है। तो इस क्वेश्चन का आंसर बी सही हो जाएगा। पश्चिमी अफ्रीकी के 8 देशों ने अपनी साझा मुद्रा कॉमन करेंसी का नाम बदलकर इको करने का फैसला लिया है। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। कल के लिए एक इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। तो कल का क्वेश्चन, हाल ही में निम्नलिखित में से किस स्थान पर सबसे पुराना वन जीवाश्म मिला है? इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कल लिखना है। अगर वीडियो सही लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दें और स्टडी से रिलेटेड व्हाट्सएप ग्रुप में इसको फैला दें जो ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक यह वीडियो पहुंच सके। Thank you for watching.